दोस्तों, आज भारत के मित्र रसिया की तरफ से भारत के लिए एक बहुत ही बड़ी और अच्छी खुशखबरी निकलकर सामने आई है और इस खबर से अमेरिका तो छोड़ो, हमारा सबसे कट्टर शत्रु चाइना की भी नींदें हराम होने वाली हैं, क्योंकि रसिया अपनी सबसे प्राइम तकनीक को भारत पहुंचाने जा रहा है। दरअसल आप सभी को बता दूं कि इस समय भारत और रूस के बीच में S 400 की डील चल रही है और भारत को S 400 की तीसरी स्क्वाड्रन रसिया की तरफ से भेजी जा रही है। अब यहाँ पर सोचने वाली बात है कि पिछली दो स्क्वाड्रन के जो पैसे हैं वो भी अभी भारत की तरफ से रसिया नहीं पहुंचे, परंतु फिर भी रसिया की तरफ से तीसरी स्क्वाड्रन भारत को सप्लाई करी जा रही है। हालांकि रसिया ने कहा था कि भारत जितने जल्दी हो सके हमें इनके पैसों की आपूर्ति कर दो, अन्यथा नए S 400 बनाकर हम आपको डिलीवर नहीं कर पाएंगे। परंतु आज यह खबर निकलकर सामने आई है कि रसिया चाहता है कि भारत ने S 400 को खरीद कर तो अपनी सुरक्षा को मजबूत कर ही लिया है, परंतु यदि भारत रसिया से S-500 को भी खरीद लेता है तो भारत का जो सुरक्षा कवच है वो अभेद हो जाएगा और फिर दुनिया में कोई ऐसा देश नहीं है जो कि भारत के सुरक्षा कवच को भेद कर भारत की जमीन में दाखिल हो सके। और इसीलिए रसिया चाहता है कि भारत अब तक का दुनिया का सबसे ताकतवर एयर डिफेंस सिस्टम यानी S-500 भारत रसिया से खरीदे। और इसके बारे में रशियन मीडिया में भी बातचीत चल रही है। रशियन मीडिया की तरफ से कहा गया है कि हम भारत को सबसे पहले दुनिया का सबसे ताकतवर एयर डिफेंस सिस्टम यानी S-500 देना चाहते हैं। यदि इसकी कॉस्ट की बात करें तो 600 मिलियन डॉलर्स पर स्क्वाड्रन यानी पैंतालीस सौ अट्ठावन करोड़ रुपए एक स्क्वाड्रन के लिए भारत को रसिया को पे करने पड़ेंगे। साथ ही इसकी रेंज 600 किलोमीटर की है, यानी 600 किलोमीटर में S-500 के होते हुए कोई भी परिंदा पर नहीं मार सकता। अब आप सभी को बता दूं कि रसिया चाहता है तो चाइना को भी S-500 दे सकता था, परंतु चाइना MTCR का सदस्य नहीं है, जिसके कारण रसिया ने S-500 China को ऑफर नहीं किया। हालांकि यदि भारत को पहला S-500 मिलता है तो अमेरिका इससे जरूर नाराज हो जाएगा, परंतु भारत अमेरिका को यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज करा सकता है, क्योंकि अमेरिका भी जानता है कि S-500 जितना ताकतवर हथियार चीन के खिलाफ अमेरिका भी भारत को नहीं दे पाएगा। S-500 air defence system जितना ताकतवर सिस्टम दुनिया में और कोई भी दूसरा नहीं है, जिस कारण अमेरिका भी भारत की इस डील के बारे में कुछ नहीं कहने वाला। वैसे दुनिया में भारत का कोई भी देश रसिया से ज्यादा मित्र नहीं हो सकता, क्योंकि जब भी जरूरत पड़ती हो तो भारत के लिए सिर्फ रसिया ही खड़ा दिखाई देता है। रसिया भारत को बचाने के लिए अमेरिका से कई बार भिड़ चुका है। बहरहाल देखने वाली बात यह है कि अब भारत की तरफ से रसिया को क्या प्रतिक्रिया दी जाती है।